VERMICOMPOST भी खाद बहुत अच्छा है, परंतु जहाँ पर बहुत उच्च तापमान रहता है, बहुत कम पानी रहता है, वहाँ पर VERMICOMPOST बनाना कोई भी किसान के लिए फ़ायदेमंद नहीं है, क्योंकि उसमें जो केंचुए वो जो नाजुक बनाते समय जो प्रक्रिया है उसकी, वो बहुत नाजुक है। उसके अंदर यदि अंधेरा नहीं रहेगा तो खाद केंचुए काम नहीं करेंगे, ज़्यादा पानी आ गया तो केंचुआ काम नहीं करेंगे, पानी कम हो गया तो केंचुए काम नहीं करेंगे, गर्म खाद हो गया तो केंचुए काम नहीं करेंगे, यदि कीड़े या गया इस तरह के कोई लग गया तो केंचुए को खा जाएगी। मतलब इतना नाजुक होता है वो केंचुआ, जो जिसको हम कहते हैं ना इंग्लिश गाय जिसको बोलते हैं, वो नाजुक होती है। इसी तरह से ये केंचुआ हमारा, हमारे जो ज़मीन के अंदर जो केंचुआ होता है वो मिट्टी को खाता है, और इसको बनाते समय हमने मिट्टी काम में ले ली तो ये केंचुआ काम नहीं करेगा। इसलिए ये केंचुआ काम करेगा सीधी सीधी पत्तियों में, गोबर में ये काम करेगा। तो इसको बनाते समय बहुत सावधानी कोई रख सकता है तो ही बनाना चाहिए, नहीं तो कंपोस्ट ही बनाना चाहिए। बनाने का तरीका VERMICOMPOST का ही वैसा ही है। हम पेड़ों की छाँव के अंदर ऐसे डेढ़ डेढ़ फुट की एक छोटी छोटी ढेरियाँ लंबी लंबाई हमारे अनुसार ले सकते हैं, या हम ऐसे करो पहले क्या कुछ छोटे छोटे पिट बना सकते हैं, लंबे चौड़ाई में दो फुट से ज़्यादा नहीं, और लंबाई अपने आवश्यकता अनुसार ले सकते हैं। छाया में हो नहीं हो तो हम कोई शेड लगा कर छाया करें। शेड की ऊंचाई इतनी होनी चाहिए कि उसको सीधे सीधी गर्मी नहीं पहुंचे। ये सारा जैसा हमारे पास साधन उपलब्ध है उस हिसाब से हम तैयार कर सकते हैं इसको। और केंचुआ तैयार करने का भी तरीका यही है कि सबसे पहले हम छोटी कोई गिट्टी, छोटे कंकर सबसे नीचे डालें, या कोई बड़े डंठल जैसे बाजरी के, ज्वार के, मक्की के, इस तरह से डंठल ज़मीन सबसे पहले नीचे डालें। तो जिस समय हमारा खाद तैयार हो जाएगा तो केंचुओं को छुपने के स्थान मिलेगा, इसलिए सबसे पहले वो डालें, तीन चार इंची का वो लेयर करें। उसके बाद में गोबर पत्ती, गोबर पत्ती, और इसमें एक विशेष ध्यान रखने की बात है, मिट्टी नहीं आए और कोई भी डंठल कड़ा, जिसको डंठल बोलते हैं हम, या कड़े पत्ती या ऐसे नहीं हो जो केंचुआ नहीं खा सकते, उनको एकदम नरम चाहिए। मैंने कहा ना केंचुआ बहुत नाजुक है और इसको हर तरह का हमको ध्यान रखना पड़ेगा। और केवल मात्र गोबर का केंचुआ बना के खाद बनाना वो भी इतना पोषक तत्व नहीं होंगे, इसलिए पत्ती और गोबर, पत्ती गोबर, पत्ती गोबर का दो फुट तक का ढेर करके और रोज़ हमको उसको नमी देनी चाहिए।
गर्मी में दिन में दो बार भी देनी पड़े तो देनी पड़ेगी, सर्दी में दिन में एक बार या एक दिन छोड़कर नमी देनी पड़े। नमी का वही तरीका है कि इससे ज़्यादा नमी नहीं हो कि हम यदि मुट्ठी के अंदर यदि वो खाद लें तो वो भीज के करें तो वो झड़ना नहीं चाहिए, टपकना नहीं चाहिए और वो खाद सिर्फ उसमें अंदर उंगलियों के बीच में छेकना चाहिए। ये का वो तरीका। अब इसमें यदि हमने जैसे दो बार पहले पत्ती और गोबर डाल दी, फिर वहाँ पर पत्ती और गोबर डाल दी, उसके बाद में हमको केंचुए बाज़ार से जो मिलते हैं और उन केंचुओं की दो तीन जात जैसे है वही केंचुए इनको लाना चाहिए जो पत्ती और गोबर ही खाते हैं। वो पत्ती इसमें डाल दिए, केंचुआ डाल दें, उसके बाद में फिर गोबर का मूत्र वगैरह डाल दें और बाहर ठंडा करके गोबर डालें। ये ध्यान रखने की बात है। अब जैसे हमारा एक बार खाद बन गया, उस स्थान से हमने वापस को कम तैयार हो गया, तो उसको हटाने के लिए हमको ढेरियाँ बनानी पड़ेगी और उस समय पानी बंद करना पड़ेगा। तो नमी नहीं रहेगी तो केंचुए नीचे चले जाएंगे और ढेरी बनाएंगे तो उसमें कोई केंचुआ आ भी गया तो भी वो नीचे चला जाएगा, क्यों थोड़ी सी हवा लगेगी, सूखेगा, नमी कम होगी ढेरी में तो वो अपना आप नीचे चला जाएगा। तो पहले एक बार ढेरी बना ली, फिर उसको एकत्रित कर लिया, फिर दूसरी बार इसी तरह से बना हुआ केंचुआ करीब दो महीने बाद ये तैयार होता है और दो महीने बाद बार बार ये ढेरियाँ करके पूरा खाद हम वहाँ से हटा लेंगे। और नीचे जो केंचुए जो है, मैंने बताया पहले भी, जो डंठल और भूसा और वो पड़ा है उस कंक्रीट में, उसमें जाकर वो छुप जाएंगे। और उससे छुपने के बाद में वापस जब खाद पूरा निकल गया, तुरंत बाद में हमको वापस वही गोबर पत्ती, गोबर का पत्ती, इस तरह का केंचुआ डालने की ज़रूरत नहीं है, पर गोबर ठंडा करके डालना है और पत्ती डालनी है, नमी बराबर रखनी है, तो अपने आप वो केंचुए ऊपर आ जाएंगे और केंचुए आके अपना काम करना शुरू कर देंगे। दो ढाई महीने में इसके केंचुए खाद बन जाएगा इस तरह से। तो इस तरह से हम केंचुए का खाद भी बनाने का काम कर सकते हैं कि जिसके पास संसाधन उपलब्ध हो, जिसके पास पूरा सावधानी रखने का उपलब्ध हो। और इसको तो विशेष ध्यान रखना है, यदि हम केंचुए का खाद बनाते हैं तो आधा केंचुए का खाद और आधा कंपोस्ट देकर यदि ज़मीन में डालें तो बहुत अच्छा काम करता है। और नहीं तो गुड़ाई के अंदर पहले डालकर केंचुए खाद कर और गुड़ाई कर दें, क्यों इसमें कंपोस्ट से भी ज़्यादा नमी रहना बहुत ज़रूरी है। यदि जिस खेत में, जिस जगह पर यदि हमारी नमी नहीं है, वहाँ VERMICOMPOST देने से कोई मतलब नहीं कि वो ख़त्म हो जाता है। और केंचुआ खाद तैयार होने के बाद हमको हमारी फसल में लगाने में समय हो तो इनमें कट्टों के अंदर पैक करके बिल्कुल इनकी नमी नहीं उड़े, ये ध्यान रखकर इस तरह से हम इसको काम ले सकते हैं। पर यदि केंचुआ खाद यदि काम लेते हैं तो कंपोस्ट से आधी मात्रा काम बहुत होती है, और पेड़ों के अंदर या किसी में भी काम ले, कंपोस्ट से आधी मात्रा में केंचुए के खाद पर्याप्त होगा। और मैं तो ये कहूँगा जहाँ तक हो सके आप कंपोस्ट खाद पूरा बनाओ और कंपोस्ट खाद दो, तो VERMICOMPOST में बहुत थोड़ी दिक्कत आती है। तो इस तरह से हम कंपोस्ट और VERMICOMPOST खाद बनाएंगे।